याद रखिएगा इसका जो Q4 का रिजल्ट है वो काफ़ी बेहतरीन है, तो हो सकता है कि ये स्टॉक रिसेंट डेज में एक नया ऑल टाइम हाई बनाए। और एक बात मैं आपको बता दूं कि जितने भी ऑयल एंड गैस वाले स्टॉक है उनमें काफ़ी अच्छा आज मूव देखने को मिला है और इसमें बेसिकली तीन स्टॉक पर आपको नज़र बना के रखना है। पहला है आपका HINDPETRO, दूसरा है बीपीसीएल और थर्ड है IOC. हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे F&O stock के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें आज के दिन काफ़ी बेहतरीन breakout देखने को मिला है और अगर ये स्टॉक breakout के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास BALRAMCHIN का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सिलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। तो आइए सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करते हैं। एक सिंपल सा ट्रेंड लाइन, अगर आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना नहीं आता है तो मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आपको जब भी टाइम मिले आप उसे जाकर देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि जब भी प्राइस इस लाइन को टच करता था, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमें डाउन साइड में एक मूव देखने को मिलता था, बट आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है ट्रेंड लाइन का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखना कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेज में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 410 रुपीज़ के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है three eighty five rupees closing basis पर। अगर बात करेंगे टारगेट की तो हमारा फर्स्ट टारगेट आ रहा है 420 का, सेकेंड टारगेट है 445 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 475 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है IOC का और ये रहा इसका चार्ट। लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 125 के आसपास और इसने हाई लगाया था अराउंड 195 के आसपास और जो अभी ये ट्रेड कर रहा है अराउंड 175 के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं अराउंड 175 के पास ये जो स्टॉक था कंसिस्टेंटली एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा था। जब भी प्राइस इस लेवल को टच करती थी हमें डाउन साइड में एक मूव देखने को मिलता था। बट आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है रेजिस्टेंस का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपेरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। और एक बात मैं आपको बता दूं कि जितने भी ऑयल एंड गैस वाले स्टॉक है उनमें काफ़ी अच्छा आज मूव देखने को मिला है और इसमें बेसिकली तीन स्टॉक पर आपको नज़र बना के रखना है। पहला है आपका HINDPETRO, दूसरा है बीपीसीएल और थर्ड है IOC. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 180 के अगर ऊपर निकलता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है one sixty seven rupees closing basis पर। अगर बात करेंगे टारगेट की, फर्स्ट टारगेट होगा 185 का, सेकंड टारगेट है 195 का, एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। तो ये जो स्टॉक है काफ़ी नियर ट्रेड कर रहा है अपने ऑल टाइम हाई के पास, तो इस स्टॉक पर नज़र बना के रखिए। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की, और ये है TATAPOWER का, और ये रहा इसका चार्ट। सबसे पहले रीजन याद रखिएगा, आप ट्रेडिंग कर रहे हो, इन्वेस्टिंग कर रहे हो, आपके स्टॉक सिलेक्शन का जो रीजन होना चाहिए वो पूरी तरह से क्लियर होना चाहिए। इससे क्या होगा कि आप लॉन्ग टर्म में एक काफ़ी अच्छा पैसा बना सकते हैं। लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 360 के आसपास, अभी जो ये ट्रेड कर रहा है अराउंड 450 के आसपास, तो काफ़ी बेहतरीन आपको यहाँ पर रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। अब बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सेलेक्ट किया है। एक सिंपल सा बॉक्स पैटर्न, तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से इस छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था। इस रेंज को हम लोग कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है बॉक्स पैटर्न का breakout. अब हम लोग क्या करेंगे, चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कि कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो ये जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन जनवरी 1999 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 440 रुपीज़ के आसपास, जिसका हमें आज के दिन एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout. और जैसा कि मैंने आपको कई सारे वीडियोज में बताया कि कोई भी स्टॉक अगर अपने 52 वीक हाई अपने ऑल टाइम हाई के पास आके कंसोलिडेट करता है एंड इसके बाद अगर किसी भी डायरेक्शन में अगर वो ब्रेक करता है तो उस डायरेक्शन में जनरली हमें बड़े मूव्स देखने को मिलते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें उसी प्रकार का एक breakout देखने को मिल रहा है। और इतना ही नहीं, इस पर एक प्रॉपर बुक भी लिखी गई है जिसका नाम है how I made two million dollar from the stock market. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 452 रुपीज़ के अगर ऊपर निकलता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है four twenty five rupees closing basis पर। अगर बात करेंगे टारगेट की, देखिए अगर कोई भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेज में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुंह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरे पास हंड्रेड शेयर्स है TATAPOWER के और स्टॉक जो है वो टेन परसेंट का मूव देता है, तो ये पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि यहाँ पर मैं फाइव क्वांटिटी बुक करूँ या टेन क्वांटिटी बुक करूँ, और इस पर भी डिपेंड करेगा कि यहाँ पर मैंने अपने कैपिटल का कितना परसेंट डिप्लॉय किया है। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है HINDPETRO का।
और ये रहा इसका चार्ट। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने इसको रिसेंटली डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 490 के आसपास, और अभी जो ये ट्रेड कर रहा है अराउंड 510 रुपीज़ के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस पर एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखेंगे जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं अराउंड 495 रुपीज़ के आसपास प्राइस यहाँ पर एक breakout देता है, अप साइड में एक बड़ा मूव, प्राइस सेम लेवल को टच करता है, अगेन अप साइड में एक बड़ा मूव, ब्रेकडाउन दिया, डाउन साइड में एक बड़ा मूव, और आज प्राइस ने सेम लेवल को एक ब्रेक किया है। मतलब प्राइस आज के दिन एक ऐसे लेवल को ब्रेक कर रहा है जहां से हमें हमेशा एक बड़ा मूव देखने को मिलता है। तो आपको ऐसे लेवल पर ही ध्यान देना है जहां से आपको बड़े मूव्स देखने को मिले। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है रेजिस्टेंस का breakout. उतना ही नहीं, आप एक यहाँ पर पैटर्न भी ड्रॉ कर सकते हैं और इसे हम लोग कहते हैं कप एंड हैंडल पैटर्न, जिसका हमें आज के दिन एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है कप एंड हैंडल पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस तीन दिन के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 515 रुपीज़ के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है 482 रुपीज़ क्लोजिंग बेसिस पर। जब हमने यहाँ पर ट्रेड लिया था तो हमारा स्टॉप लॉस था समवेयर अराउंड 458 के आसपास, और अब जो हमारा स्टॉप लॉस आ चुका है वो है 482। दैट मीन्स कि हम लोग यहाँ पर स्टॉप लॉस को ट्रेल कर रहे हैं। तो इस तरह से हम लोग स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हैं जब प्राइस ऊपर की तरफ मूव करता है। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 531 का, सेकंड टारगेट है 552 का, एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 592 का। अब आइए देखते हैं आज का लास्ट स्टॉक और ये है HDFCAMC का। एक बात मैं आपको बता दूं कि इसका जो Q4 का जो रिजल्ट है वो काफ़ी बेहतरीन है, तो हो सकता है कि यहाँ से आपको एक बड़ा मूव देखने को मिल जाए। एंड रिसेंटली हमने इसको डिस्कस किया था यहाँ पर इस वाले रिवर्सल पर, आप जाके देखिएगा इस वीडियो को और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको अप साइड में काफ़ी बेहतरीन मूव देखने को मिला है। अब बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सेलेक्ट किया है। अगेन एक सिंपल सा ट्रेंड लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखना है जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक काइंड ऑफ डिसेंडिंग ट्रायंगल बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का breakout. आप उसको इस तरह से भी समझ सकते हैं कि जब भी प्राइस इस लाइन को टच करता था हमें डाउन साइड में एक मूव देखने को मिलता था, बट आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है ट्रेंड लाइन का breakout.
अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 3800 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या है thirty six hundred rupees closing basis पर। अगर बात करेंगे टारगेट की तो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 3880 का, सेकंड टारगेट है 4065 का, एंड इसके बाद जो ये स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। याद रखिएगा इसका जो Q4 का रिजल्ट है वो काफ़ी बेहतरीन है, तो हो सकता है कि ये स्टॉक रिसेंट डेज में एक नया ऑल टाइम हाई बनाए। आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.